कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव प्रशांशु पांडे और हम कर रहे हैं परीक्षाओं की तैयारी। परीक्षाओं की तैयारी में अगर आप हमारे एप्लीकेशन में आएंगे तो आपको विशेष फायदा होगा। यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोगों ने तरंग प्रकाशिकी के बारे में बात करना चालू किया था और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी कि पिछले साल में पूछे गए प्रश्नों के बारे में जो है चर्चा कर रहे थे। इसी सिलसिले में हम लोगों ने जो है बहुत सारी बातें की थी और इन्हीं बातों के बाद में जो है आज हम एक विशेष बात पर पहुंचे हुए हैं और आज की हमारी डिस्कशन का टॉपिक है तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत क्या है। अब सबसे पहले जो है मैं आपको प्रकाश की किरणों के बारे में बताता हूं। देखिए, प्रकाश की किरणों का जो है जो सामान्य सूत्र होता है वो होता है y बराबर वाई वन और उसके बाद में होता है y बराबर वाई वन की बजाय y बराबर a sine omega t, ठीक है। अब यदि जो है यहाँ पर जो है दो किरणों की बात करें तो उनके बीच में फेज डिफरेंस भी हो सकता है। Y is equal to A sine omega t यह सामान्य सूत्र है किसी भी प्रकाश के किरण या किसी भी अनुदैर्ध्य अनुप्रस्थ तरंगों को दर्शाने के लिए। यहाँ पर इस तरीके से जो है आपको जो हमारा जो है यहाँ पर वेव मिलेगा, यानी कि यहाँ पर तरंग दिखाई देगी। यह अधिकतम दूरी है जो विस्थापन जहाँ से हो सकता है और यह अधिकतम विस्थापन को हम ए से प्रदर्शित करते हैं। किसी भी समय पर किसी भी समय t पर यदि जो है हम बात करें तो उस समय t पर जो है जो विस्थापन होगा उसे हम y से प्रदर्शित कर रहे हैं। फिर ओमेगा जो है यह होता है, ओमेगा होता है, यह होता है कोणीय को, कोणीय वेग होता है या एंगुलर, हाँ ठीक है, कोणीय वेग होता है। और टी जो है कोई समय विशेष होता है जिस पर जो है हम विस्थापन की बात कर रहे होते हैं। यहाँ तक समझने के बाद में हम जो है एक बार बात करेंगे कि ये जो अध्यारोपण होता है वो क्या होता है। देखिए, किसी भी समय, किसी भी बिंदु पर यदि एक साथ दो या दो से अधिक किरणें आकर टकरा रही हों, मतलब जो है यहाँ पर तरंगों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है दो तरंगे हैं, आप इस तरीके से देख सकते हैं कि एक पीली वाली तरंग है और इस तरंग का नाम, इसका, इस तरंग के लिए जो है हम सूत्र लिख देते हैं y one is equal to A sine A sine omega t, ठीक है। और इसी समय पर यदि इसी बिंदु पर एक दूसरी तरंग आकर टकराए और हम मान लेते हैं कि यह दूसरी तरंग जो है इसका नाम है ठीक है। अब जो है ये दूसरी तरंग जो है आकर टकराती है, इसके द्वारा जो है किया गया विस्थापन y2 बराबर b साइन बी साइन और यहाँ पर जो है ओमेगा टी प्लस फाई है। ये फाई क्या होता है? यह फेज होता है। फाई जो है क्या होता है? फेज होता है। तो अब जो है क्या देख रहे हैं हम लोग कि एक ही बिंदु ए पर जो है दोनों की दोनों तरंगे जो है आकर टकरा रही हैं और ऐसी स्थिति में दोनों द्वारा किया गया विस्थापन जो है, तो दोनों द्वारा किया गया विस्थापन अलग-अलग हम लोगों ने देख लिया, लेकिन अब हम देखेंगे कि कुल विस्थापन y का मान जो है दोनों विस्थापनों के सदिश योग के बराबर होगा। और ऐसी स्थिति में जो है आप, आप देखिए कि यहाँ पर जो है y1 का मान क्या है, y1 का मान है a साइन ओमेगा टी और y2 का मान क्या है, धन y2 का मान है b sine omega t plus phi. अब आप बताइए, यहाँ आपको साइन ए प्लस बी का सूत्र दिख रहा होगा और sine A B, A plus B का फुल फॉर्म, मतलब इसको जो है अगर हम एक्सपेंड करेंगे तो हमको मिलेगा साइन ए कॉस बी धन कॉस ए साइन बी। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं ये हो जाएगा A sine omega t, omega t plus, यहाँ हम लोग देखेंगे बी को हम लोगों ने बाहर ले लिया और यहाँ हो जाएगा साइन ओमेगा टी प्लस नहीं कॉस गुणा कॉस फाई धन cos omega t, cos omega t sine phi. अब आप यहाँ पर ध्यान दें, यदि हम साइन ओमेगा टी को जो है दोनों जगह से कॉमन लेते हैं तो हमको क्या मिलने वाला है, यदि हम साइन ओमेगा टी को कॉमन ले लेते हैं तो हमको मिलेगा साइन ओमेगा टी, ये कॉमन लेने के बाद में अंदर मिलता है A plus B cos phi और दूसरी तरफ जो है हमको मिलेगा plus B sine plus B plus B cos omega t, cos omega t sine phi. अब ये पूरा सूत्र जो है हमको क्या दिखाता है, यहाँ पर कुल विस्थापन y के बारे में बताता है। हम लोगों को एक चीज माननी है, हम वो मान लेते हैं। हम मान लेते हैं कि R, R, R cos omega t, R cos theta, R cos theta बराबर होता है ए धन बी कॉस, ए धन बी कॉस फाई, और आर साइन का मान होता है, आर साइन थीटा का मान होता है ए नहीं, यहाँ पर हो जाएगा बी sine phi. इस तरीके से जो है हम लोगों को, हम लोगों ने ये सूत्र मान लिया। और ये आर है क्या? ये आर जो है अधिकतम विस्थापन है जो इन दोनों तरंगों के मिलने से बनता है। ऐसी स्थिति में हम देखेंगे कि आर का वर्ग बराबर, आर का वर्ग बराबर, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या देखा, तो ये हो जाएगा ए धन बी कॉस फाई और इस पूरे का वर्ग धन यहाँ पर हो जाएगा बी साइन फाई और इस पूरे का वर्ग। यहाँ पर देखिए ए धन बी पूरे का वर्ग बराबर ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी और यहाँ पर जो है यहाँ पर आ जाएगा बी का वर्ग साइन स्क्वायर फाई। अब यहाँ पर जो है हमको एक और चीज़ पता है और वो ये है कि sine sine square theta plus cos square theta, यहाँ देखिए साइन स्क्वायर थीटा और cos square theta is equal to one, तो इससे जो हमको उत्तर मिलेगा ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी कॉस फाई। अब इसके बाद में जो है हम जो चीज़ देख रहे हैं वो क्या है, देखिए हमको पता चला आर बराबर आर बराबर वर्गमूल ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी कॉस फाई। ये चीज हमको समझ में आ गई। अब हमको देखना है अगर हम फाई का मान जो है वो शून्य डिग्री ले लेते हैं तो इससे जो है कॉस फाई का मान हो जाएगा, कॉस फाई का मान हो जाएगा एक, और यहाँ पर हमको सूत्र मिलेगा आर बराबर वर्गमूल ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी। अच्छा ये क्या होता है, तो ये हो जाएगा आर बराबर ए धन बी, या मतलब यहाँ पर ये है कि ये ए जो है वो अधिकतम विस्थापन है पहले तरंग के कारण, बी जो है वो अधिकतम विस्थापन है दूसरे के तरंग के कारण, और इन दोनों तरंगों की ऊर्जा अगर जुड़ जाती है तो हमें जो है कुल मिला के अधिकतम विस्थापन आर दिखाई देता है। इस प्रकार के जो है इस प्रकार के इंटरफेरेंस को, इस प्रकार के व्यतिकरण को हम संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। इसके विपरीत यदि आर, यदि हम फाई का मान जो है 180 अंश ले लेते हैं तो कॉस फाई का मान कितना हो जाएगा? कॉस फाई का मान हो जाएगा ऋण एक, और ऐसी स्थिति में जो है हमको आर का, आर की, आर का मान मिलेगा ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी, और यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा, आर का मान हो जाएगा ए ऋण बी के बराबर। और यहाँ जो है इस तरीके के जो है व्यतिकरण को हम लोग विनाशी व्यतिकरण कहते हैं, विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। तो अब जो है हम लोगों ने दो चीज़ें सीखी। क्या क्या चीज़ें सीखी? हम लोगों ने ये सीखा कि तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत क्या कहता है। तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत ये कहता है कि यदि दो तरंगे एक साथ एक ही बिंदु पर आरोपित हों तो वह जो कुल विस्थापन करती हैं वह तरंगों द्वारा स्वतंत्र रूप से किए गए विस्थापन के सदिश योग के बराबर है। सिर्फ इतने ही सिद्धांत को आप अध्यारोपण का सिद्धांत कह सकते हैं। उसके बाद में आप व्यतिकरण का जो है जब बात करेंगे तो व्यतिकरण में जब दो के दो जो है दो तरंगे एक साथ किसी एक ही बिंदु पर विस्थापन करने का प्रयास करती हैं तो इनके जो है आपस में अभिक्रिया के कारण जो है दो प्रकार की संभावनाएं बनती हैं। पहली संभावना है जब जो है हमें संपोषी व्यतिकरण प्राप्त होता है, और जहां पर अब संपोषी व्यतिकरण का जो है चित्र बना लेते हैं भैया, तो संपोषी व्यतिकरण का जो है चित्र ये ऐसा है कि भाई यहाँ पर जो है ये हमारी पहली तरंग आ गई, ठीक है, और इसी तरीके से जो है हम लोगों ने यहाँ पर ये हमारा दूसरा तरंग देख लिया। इन दोनों तरंग जो है क्या हो रहा है, एक साथ ऊपर जा रही हैं और एक साथ नीचे आ रही हैं। इसका मतलब इन दोनों के मध्य जो है जो फेज का जो है अंतर है वह कितना है, वह शून्य है या फिर दो पाई के बराबर है। ऐसी स्थिति में जब हम व्यतिकरण के कारण नई आ, नई तरंग प्राप्त होगी, वह तरंग उसका जो है एम्पलीट्यूड जो है वो दोनों तरंगों के योग के बराबर होगा। यहाँ पर हम बोल सकते हैं आर बराबर ए धन बी, और ये क्या है, ये है संपोषी संपोषी व्यतिकरण। और संपोषी व्यतिकरण के लिए जो है आवश्यक शर्त क्या है, संपोषी व्यतिकरण के लिए सब आवश्यक शर्त है कि फाई का मान वो क्या होना चाहिए, शून्य होना चाहिए। फाई का मान शून्य होना चाहिए। अब ऐसी स्थिति में जो है शून्य डिग्री या फिर 360 अंश हो सकता है एक पूरा चक्कर लगाने के बाद, और ऐसी स्थितियों में जो है हमको आर बराबर ए धन बी मिलता है। इसी स्थिति में जो है हम जो है ये बोल दें कि यदि इनके बीच का पथांतर जो है जानने की कोशिश करें तो पथांतर क्या होता है, पथांतर होता है, पथांतर का मान होता है या तो जो है पथांतर कितना हो चाहिए, शून्य होना चाहिए, या फिर पथांतर जो है लैम्डा होना चाहिए। अब जो है लैम्डा क्यों होना चाहिए, मतलब ये है कि एक एक तरंग जो है पूरी तरीके से निकल गई है और उसके बाद में जो है दूसरी तरंग से जो है जाकर जो है हमारी तरंग जुड़ती है, तो ऐसी स्थिति में इनके बीच का फेज जो अंतर होगा वो शून्य होगा। अन्यथा इनके बीच में यदि और कोई दूसरा पथांतर हुआ तो इनके बीच में जो है फेज का भी मतलब फाई का मान भी शून्य डिग्री या 360 डिग्री नहीं आ पाएगा। तो ज़ीरो लैम्डा उसके बाद में और क्या हो सकता है, यहाँ पर टू लैम्डा और इसी तरीके से एन लैम्डा, जहाँ एन जो है क्या है, एक पूर्णांक है, तो कुछ भी हो सकता है इनका पथांतर। इसके विपरीत यदि हम जो है विनाशी व्यतिकरण की बात करेंगे तो विनाशी व्यतिकरण जो है कैसा दिखाई देगा, ये हमारी पहली, पहली जो है, ये देखिए, ये हमारी पहली तरंग आ गई और इसके बाद में हम दूसरी तरंग बना लेते हैं। मान लीजिए कि ये हमारी दूसरी तरंग है। अब हम क्या देखते हैं कि जिस समय में यहाँ पर जो है विस्थापन y1 ऊपर की दिशा में हो रहा है, उसी समय में दूसरा विस्थापन y2 वह नीचे की दिशा में हो रहा है और इनका जो सदिश योग होगा तो हमको जो है जो परिणामी विस्थापन होगा वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। मतलब यहाँ पर जो है क्या हुआ, यहाँ पर r बराबर a ऋण b हो गया और ऐसी स्थिति काहे आई, तो ऐसी स्थिति आने के लिए आवश्यक शर्त थी कि फाई का मान या तो जो है एक सौ अस्सी अंश हो जाए या फिर जो है एक सौ अस्सी के बाद में जो है तीन सौ साठ और तीन सौ साठ के बाद में फिर जो है उसमें एक सौ अस्सी और जो देंगे आठ छः चौदह मतलब चार सौ, चार सौ बीस अंश जो है चार सौ चालीस अंश। तो इस तरीके से जो है जब हम आगे बढ़ते जाते हैं तो फाई के इन मानों के लिए हमको विनाशी व्यतिकरण दिखाई देता है। अब यहाँ पर जो है फिर से हम एक छोटी सी बात कर लेते हैं और वो है कि यहाँ पर पथांतर कैसा होना चाहिए। तो पथांतर के लिए जो है आवश्यक शर्त है कि या तो पथांतर जो है वो लैम्डा बटा दो हो, मतलब जब जो है एक कि एक तरंग जो है ऊपर की ओर गति कर रही है उसी समय में दूसरी तरंग नीचे आ रही हो, तो जाहिर सी बात है कि इन दोनों के बीच में जो है पथ का अंतर कितना है, नब्बे अंश का है। तो या तो लैम्डा बटा दो हो या तीन लैम्डा बटा दो हो या इसी प्रकार से लैम्डा बटा दो, लैम्डा बटा दो और कोष्टक में टू एन माइनस वन, इस प्रकार से जो है जो भी वैल्यू हम लेते हैं। और यहाँ पर n क्या है, फिर से एक पूर्णांक है। तो आज हम लोगों ने क्या सीखा, आज हम लोगों ने व्यतिकरण के बारे में देखा। सबसे पहले हम लोगों ने अध्यारोपण के सिद्धांत के बारे में बात की। अध्यारोपण के बारे में समझने के बाद में हम लोगों ने व्यतिकरण के जो है यहाँ पर संबंध निकाले, गणितीय अवधारणाएं तय की और इसके बाद में आवश्यक शर्तें देखी कि किस स्थिति में हमें संपोषी या विनाशी व्यतिकरण दिखाई देता है और व्यतिकरण दिखाई देने के बाद में उसमें पथांतर की शर्तें क्या है। इसके बाद में एक और चीज़ हम लोग देख लेते हैं और वो ये है कि यदि हम यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता के बारे में बात करते हैं तो तीव्रता के बारे में जो है हमको ये पता है, क्या पता है भैया, तीव्रता के बारे में हमको ये पता है कि किसी भी प्रकाश की तीव्रता वह अनुक्रमानुपाती है उसके एम्पलीट्यूड के वर्ग के। मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि I one बराबर के ए वर्ग, आई टू बराबर के बी का वर्ग। और इसी तरीके से आई आर जो है वो आई आर का वर्ग जो है ये क्या होगा, तो आई आर के वर्ग के लिए जो है हमारे पास सूत्र क्या है, आर का मान है तो यहाँ पर जो है यहाँ पर के रख देंगे और के के बाद में यहाँ पर हो जाएगा ए का वर्ग धन बी का वर्ग धन दो ए बी कॉस फाई। तो इसी तरीके से जो है यहाँ पर जो है हमको आ, जो इन दोनों किरणों का जो है रिजल्टेंट निकलेगा, यानी कि परिणामी जो है प्रकाश की तीव्रता क्या होगी, तो ये हो जाएगी के ए का वर्ग धन के बी का वर्ग धन के दो ए बी कॉस फाई। और यहाँ से हम बोल सकते हैं ये हो गया आई ए धन यहाँ पर हो गया आई बी और यहाँ हो जाएगा दो वर्गमूल आई ए गुणा आई बी गुणा कॉस फाई। और इस तरीके से प्रकाश की तीव्रता के लिए भी हम लोगों ने सूत्र की स्थापना कर ली है। हम मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण बातें सीखने के लिए, और तब तक के लिए धन्यवाद।